हाँ अस्वेंडे खूल का खर्चा नहीं करते वहीं मुकेश अम्बानी ने एक नहीं तीन बार अपनी वाइब को करोडों की प्राइवेट जेट गिफ्ट की है पर प्राइवेट जेट लक्चुरी कास और अंटीलिया के वाले अम्बानी के पास सिर्फ 6 कम्पनिया हैं रेकि इसका जवाब शायद ही है किसी के पास पर अगर मेरा वीडियो देखा तो क्या पता आप खुद ही देने इसका जवाब और वैसे तो आज एशिया के सबसे अमीर इंसान का टाडल मुकेश अम्बानी के पास है पर अगर वतन टाटा अपनी पूरी दौलत अपने हाथों में ले ले तो वो भी बन सकते हैं एशिया के सबसे अमीर इंसान लेकिन आखिर वो ऐसा कर क्यों नहीं रहे तो चलिए आपके सवालों का जवाब जानने के लिए शिरू करते हैं हमारा इन बिजनस प्लैन का पैसे और शौफ से बरा ये सफर मुकेश अम्बानी वसेज रतन टा किसका शौफ है जादा नंबर वान ऐसी थी दोनों की कंपनी की शुरुआत चलिए सफर की शुरुआत करते हैं 21,000 रुपीज से शुरू हुई एक टेक्स्टाइल कंपनी से जिसका नेट वर्थ आज 5 लाग करोड हो गया है लेकिन 21,000 से 5 लाग करोड तक का ये सफर आसान नहीं था क्योंकि 1839 में जमशे जी का स्टगर 14 साल की उम्र में ही मुंबई से शुरू हुआ था जहांसे ग्रेजुशन खत्म करते ही उन पर परवार की सिम्मेदारियां आ गए जिने पूरा करने के लिए उन्होंने 21,000 रुपए जोड कर शुरू किया टेक्स्टाइल की ट जन्दे में काफी प्रॉफिट हो गया बस इसी प्रॉफिट को दे उनका मन तीन ऐसे बड़े प्रोजेक्ट को शुरू करने का हुआ जिसका फायदा सिर्फ उनकोई नहीं बलकि उनके देश के सभी लोगों को मिल सके आलांकि सपने को पूरा होता देख नहीं पाये थे ले और साथ ही इंडिया में शिरू किया पहला इंडियन इंस्टिट आफ साइंस लेकिन दोस्तों इसे वक्त का सित्म कहलो या उमर का एक पड़ाओ जल्द ही इनका भी देहांत हो गया जिसके बाद 1938 में टाटा गुरूप की जिम्मेदारी जहांगीर रतन जी दादा भाई टा ने इंडिया की पहली इयर लाइन टाटा एयर लाइन की भी शुरूआत की जिसके बाद उसे कॉर्मेंड ने अपने हंडर लेते हुए उसका ना मेयर इंडिया कर दिया पर इन सब के बाद तीन पीडियों के नाम और काम को आगे बढ़ाने की जिम्मेदारी मिली रतन नवल टाटा को जिनोंने उसे बहुभी निबाते हुए टाटा इंडिस्ट्रीज का नाम आज ग्लोबली ऐसा फेमस कर दिया है कि बच्चा बच्चा टाटा के बारे में जानता है और टाटा के साथ काम ज़रूर करना चाहता है तभी तो कमपनी का नेट वर्थ आज पांच लाग कर लोड तक जा पहुंचा है और बात करते हैं उस इंसान की जिसकी गाड़ी की कीमत में नॉमल इंसान बंगला बना लेता है और इतना ही नहीं इन्होंने जो पारकिंग अपने घर में वनवाई है न उतनी बड़ी-बडी बिल्लिंक्स में आदे से जादा मुंबई की पॉब मानी ने भी कड़ी मेहनत और सैलरी में मिलने वाले सिल्वर कोईंस को जमा करकर के अपना बिजनिस शुरू किया था मतलब पैसे जमा होने पर वो विदेश की नौकरी को छोड़कर मुंबई की एक चौल में रहने आ गए और जैसे तैसे बहुत संगर्श और मेहनत के बाद धीरुबाई अमानी ने रूलाइंस कमर्शिल कॉर्परेशन को शुरू किया जो मसालों और यान्स में ट्रेड करता था और जैसे ही मसालों और यान के धंदे में वो सेट हो गए वैसे ही उन्होंने विमल नाम से अपने कपड़ों का बिजनिस भी शुरू कर दिया पर विमल लोगों को लवाने में फेल हुआ इसलिए उसको कस्टमर्स का अच्छा रिस्पॉंस नहीं मिला जिसके बाद उसके स्टॉक में लोगों से इन्वेस्ट करवाने और उसके स्टॉक को बेचने का काम भी खुद धीरुवाई अमवानी को करना पड़ा लेकिन अपने आप में ये काफी बड़ी बात है कि जिस टाइम लोग इन्वेस्ट जानते नहीं थे उस टाइम धिरुवाई अमवानी ने विमल के आईपियो में लोगों से इन्वेस्ट करवाया था और ऐसी इन्वेस्ट करवाई थी जिसका फाइदा कंपनी और इन्वेस्टर्स दोनों को भरपूर हुआ और कुछी सालों में 70 करोड के रिविन्यू वाले रिलाइंस का रिविन्यू 2002 में 75,000 करोड हो गया था इस रिविन्यू और बिजन्स में मिल रहे सक्सेस के चलते रिलाइंस अंडिस्टर्स का नाम Fortune 500 में शामिल हुआ था लेकि शायद धिरुवाई के हिस्से में इतनी ही सक्सेस थी इसलिए तो उसी साल खराब तबियत की वजए से उनकी टेथ हो गई और उनकी मौत के बाद उनके पूरे बिजन्स को उनके दोनों बेटे मुकेश और अनलमबानी के बीच डिवाइट कर दिया गया पर दोनों भाईयों के बिजन्स का तरीका काफी अलग था इसलिए जहां एक भाई कोट में खुद गवाही दे रहा है कि उसकी नेटवर्ट जीरो हो गई है वहीं मुकेश अमानी का नेटवर्ट सेवन थाउजन नाइन हंदे थर्टी करोड डॉलर हो गया है नमबा टू इसका पैज़ा है ज़ससे होता है उसका फाइदा चलिए अब बात करते हैं इनके आज की यानी की दोनों के पैसों की क्योंकि ये सारी लडाई उसी की तो है पर क्या आप जानते हैं 88 मिलियन के नेटवर्ट वाले मुकेश अमानी रॉलाइंस रिटेल, रॉलाइंस पैट्रोलियम और रॉलाइंस यो जैसी कई कंपनीज के मालिक हैं परंतु वहीं 135 से ज़्यादा कंपनीज की सबसीडरीज होते हुए भी रतन टाटा का नेटवर्ट हमेशा अमानी से कम रहा है और कभी कागजों पर दिखाई भी नहीं दिया है पर आखिर क्यों तो आईए जानते हैं वैल ये तो हम सबी को पता है कि रॉलाइंस इंडिस्टीज फिलाल लिमिटेट सेक्टर्स में ही काम कर रही है लेकिन वहीं टाटा ग्रूप इंडिया के अल्मोस्ट हर फिल्ड में काम कर रहा है जैसे स्टील, केमिकल, आईटी, आटो मॉबाइल वगएरा वगएरा तबी तो सबसीडरीज कमपनीज की ज़्यादा होने की वज़े से टाटा ग्रूप का मारकेट कैपटल, मॉस्ट आफ दा टाइम, रॉलाइंस ग्रूप से ज़्यादा ही रहता है फिर भी, मुकेश अमानी का नेट वर्थ आज इंडिया में सबसे ज़्यादा कैसे है यही जानना चाहते है ना, तो आपकी क्रूस्टी को खत्म करते हुए, मैं बता दू मुकेश अमानी का नेट वर्थ इसलिए ज़्यादा है, क्योंकि रॉलाइंस ग्रूप में वो 48% शेर के मालिक है और जब शेर्स ही लगबग आधे उनके नाम है, तो जाहर सी बात है, कंपनी का फायदा होने पे आदमी की वैल्यू भी बढ़ती ही है इसलिए तो सेप्टेंबर 2020 में अमानी साहब का नेट वर्थ 88 बिलियन डॉलर हो गया था लेकिन वहीं अगर हम बात करें रतन टाटा की, तो टाटा ग्रूप में वो 1% से भी कम शेर के मालिक है क्योंकि उनकी ग्रूप का 66% शेर, उनकी ही कमपनी के अलग-अलग टरस्ट जैसे सर रतन टाटा टरस्ट, सर तुराब जी टाटा टरस्ट, टाटा एजूकेशन टरस्ट जैसे कई टरस्ट को डोनेट किया जाता है जो इंडिया के एजुकेशन, हेल्थ, लाइवलिहूट, जनरेशन और आर्ट इन कल्चर जैसे अलग-अलग से लिक्टर्स में काम कर रहे हैं मतलब बंदे को पूरी 134 प्लस कमपनीज मिली थी अपने नाम करने के लिए लेकिन फैमिली वैल्यू को आगे बढ़ाते हुए वो कमपनी का टू थर्ड से भी जादा हिस्सा देश वासियों के लिए दान कर रहे हैं इसका मतलब सहुए रहे हैं आप मुकेश अमानी सिर्क पेपर्स पर अमीर है जबकि जेन्यून पैसा रतन टाटा के पास है ये दो सुचने वाली बात है घार गाड़ी पैसा सब हैं दोनों के बास लेकिन फिर भी क्यों देखते हैं एक के खर्चे तो वहीं दूसरे के कम होते हैं चर्चे क्योंकि पैसा तो बोलता है बास लेकिन जिसको दिखावा करना आता है शायद उसका ही जादा बोलता है तब ही तो जब अमानी ने अपनी बेटी की शादी में 110 करोड खर्च किये थे तब उसके चर्चे बड़े जोरो शोरों से हुए थे और तो और जैसा कि मैंने आपको इंट्रो में ही बताया था कि मुकेश अमानी ने अपनी वाइफ नीता अमानी को तीन बार 1000 स्क्वेर फीट का प्राइवेट जेट किफ्ट किया है जिसकी कीमत करोडों में होती है पर चौकी अमर क्योंकि इनके खर्चे अभी खत्म नहीं हुए है इनके पास एक यार्ट भी है जो इस्पेशली सोलर ग्लास रूफ से बनाई गई है और जिसकी एप्राउक स्कीमा 700 करोड है और अब जब पती इतने खर्चे करी रहा है तो बीवी क्यों पीछे रहे इसलिए तो नीता अमानी को हमेशा नए डिसाइनर कपड़े प्रेंडिट वाचेज और महेंगे बैक्स के साथ ही देखा जाता है पर देखो भाई जब सेट इंडिया का सबसे अमीर आदमी हो तो उसके नौकर को भी तो उसके स्टेंडर का होना पड़ेगा इसलिए मुकेश अमानी अपने सिक्यूरिटी गार्ड्स को भी डाई से तीन करोड वाली मरस्डीज, एमजी, जी सिक्सी ट्री एस पें साथ लेके गूंते हैं और तो और अपने अंटियलिया में गर्मियों में स्नो फॉल का मज़ा लेने के लिए इन्होंने उसके लिए अलग से स्नो रूम तक बनवाया है लेकिन वहीं अगर हम रतन टाटा के खर्चों की बात करें तो उनकी आइडिलोजी हमेशा से सिंपल लिविंग की रही है इसलिए तो उनोंने आज तक कोई बड़ा खर्चा नहीं करते हुए अपना घर भी काफी सिंपल और इलिगन्ट रखा है साथ ही अपने पैसों को स्टार्ट अप में इन्वेस्ट किया है ताकि उनकी कंट्री और कंट्री के लोग तोनों आगे बढ़ सकें फिर इसके अलावा उनका टाटा हेल्ट केर खुद को एकस्पैंड करते हुए अब इंडिया के 25 स्टेट्स और यूनियन टेरिट्रीज में फैल गया है और अब तो टाटा ग्रूप अपनी कंपनीज की तरह सोशल वक के हर फील्ड में अपने पैर पसारने लगी है फिर चाहिए वो वाटर सैनिटेशन हो या स्पोर्ट्स या फिर डिजास्टर मैनेचमेंट, माइग्रेशन या सोशल जस्टिस ही क्यों ना हो पर जिस तरह से टाटा ग्रूप लोगों के लिए बिना किसी पब्लिसिटी के काम कर रहा है उससे तो ये साब देख रहा है कि इनकी वैल्लियो और इथिक्स इनके लिए कितने इंपॉर्टेंट है क्योंकि एक बिजनस मैन जहां अगर एक गुलाब भी खरीद लेता है तो उसकी हवा उड़ने लगती है मतलब उसकी नियूस बन जाती है वहीं दूसरा बिजनस मैन ऐसा है जिसके पास किसी चीज़ की कमी नहीं है लेकिन फिर भी वो सोशल वक्त में इतने आगे पहुँच गए हैं जिसका शायद किसी को पता ही नहीं है और इसकी वज़ा है उनका खुद ये सब काम चुप चुप के करना पर अब आप भी बताईए इन दोनों बिजनस प्लैन ने एक जैसी मेनत कर अपने आपको अपनी कमपनी को इतने आगे पहुचाया लेकिन फिर भी एक इनसान दुनिया की नजरों से खुद को बचाते हुए सारे काम कर रहा है तो वहीं दूसरे का छोटे से छोटा खर्चा भी लाइम लाइट में आ जाता है तो क्या ऐसे में अपने खर्चे का चर्चा करना वाकरी में जरूरी है क्या लगता है आपको कमेंट बाक्स में जरू बताना इसके साथ ही अगर आपको हमारी आज की वीडियो अच्छे लगी हो तो लाइक और शेयर करना मत भीड़ी हो